प्रभियेश्यू पर विश्वास करके जीवन जीने वाले लोगों के साथ दुनिया में बैर किया जा रहा है। उनसे नफरत की जा रही है क्योंकि ये सारी बाते प्रभु ने पहले ही बताई थी कि मेरे नाम के खातीर लोग तुमसे बैर करेंगी। परागे प्रभु ने महत्वपुर्ण बात बताई है कि जो अन्त तक धीरच धरे रहेगा उसी का उद्धार हो जाएगा। अन्त तक अर्थात हमारे मरने तक। जब तक हमारे शरीर में साश्यू है तब तक हमें धीरच धरे रहना है। तब तक हमें विश्वास में बने रहना है। जो अन्त तक धीरच धरे रहेगा। जो अन्त तक विश्वास में बने रहेगा। उसी का उद्धार हो जाएगा। यानि उसी के आत्मा को मुक्ति मिल जाएगी। और वे स्वर्ग के अनंत जीवन में पहुँच जाएंगी। हम प्रकाशित वाक्य में भी पढ़ते हैं जहां पर प्रभी ईश्यों ने ऐसा कहा है कि मरते दम तक विश्वासी रहना तो मैं तुझे जीवन का मुकुड दे दूँगा। और यहां प्रभी बोल रहा है कि जो अंत तक धीरच धरे रहेगा उसी का उद्धार हो शाएगा।